नमस्कार, Glibs डॉट इन में आपका स्वागत है। टेनिस खिलाड़ी सानिया मिर्जा ने अपने टेनिस करियर में अपने माता-पिता के योगदान को याद करते हुए कहा कि जब उन्होंने टेनिस खेलना शुरू किया था तो लोगों ने उन पर ताने कसे थे और उनका मजाक भी उड़ाया था। उन्होंने कहा, मैंने छह साल की उम्र में टेनिस खेलना शुरू किया था। उस समय हैदराबाद में किसी लड़की का टेनिस खेलना असामान्य था। मैं क्रिकेटरों के परिवार से आती हूँ। मेरे पिता भी क्रिकेटर रहे हैं। संयुक्त राष्ट्र के महिला गान मुझे हक है के लॉन्च के मौके पर बात कर रही थी सानिया ने ये सारी बातें कही। छह ग्रैंड स्लैम खिताब जीत चुकी इस खिलाड़ी ने कहा, जब मेरे माता-पिता ने कहा कि वह टेनिस खेलने जा रही है, मेरे चाचा चाचियों ने कहा काली हो जाएगी देखना, कोई शादी नहीं करेगा। उन्होंने कहा, मेरे पिता मेरे सबसे बड़े हीरो है क्योंकि उन्होंने सबका सामना किया और कहा कि उन्हें फर्क नहीं पड़ता। वह मेरे माता-पिता का मजाक उड़ाते थे और कहते थे कि आपको क्या लगता है आपकी बेटी क्या मार्टिना हिंगिस बनेगी, और किस्मत देखिए, मैंने आगे अपने तीन ग्रैंड स्लैम मार्टिना हिंगिस के साथ जीते। सानिया ने टेनिस में पुरुष एवं महिलाओं की पुरस्कार राशि की बराबरी के विषय पर भी बात की। उन्होंने कहा, आज भी जब हम समान पुरस्कार की लड़ाई करते हैं, हमें कारण बताना पड़ता है कि एक टेनिस खिलाड़ी के रूप में हमें भी पुरुषों के बराबर पुरस्कार राशि क्यों मिलनी चाहिए। इसका मतलब है कि इस दुनिया में हर जगह असमानता है, केवल दुनिया के इस हिस्से में ही ऐसा नहीं है।
For more information, log on to www.glibs.in.